Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि क्या आपके पार्टनर को अपनी गलतियों का, जो भी उन्होंने आपके साथ करा, जो भी गलत करा उन्होंने आपके साथ, उन गलतियों का एहसास होगा या नहीं होगा, होगा तो कब तक होगा या ऑलरेडी उन्हें हो गया है, ये चीज़ें देखने की, जानने की कोशिश करेंगे। गाइस, बस आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना है, जो भी रीडिंग होने जा रही है वो जनरल, कलेक्टिव और एक timeless reading होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होने जा रही है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, यानी कि लड़का लड़की कोई भी ये रीडिंग देख सकता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और चेक करते हैं कि आपके पर्सन को क्या अपनी गलतियों का एहसास है या होगा। क्या व्यूअर्स के पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास होगा या नहीं होगा? गाइड कीजिए, बस बताइए, क्या इन्हें अपनी गलतियों का एहसास होगा या नहीं होगा? Fighting, the lovers, sorrow, guide कीजिए यूनिवर्स, आइसोलेशन, गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को अपनी गलतियों का कंपैरिजन। देखिए गाइस, मुझे सबसे पहले तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के बीच में किसी तरह की नोकझोंक हुई है पास्ट में, चाहे फिर ये नोकझोंक छोटी सी ही क्यों ना हो, चाहे फिर बड़ी ही क्यों ना हो। उस नोकझोंक में कहीं ना कहीं आपके पर्सन अपने मन से ही किसी और से आपका कंपेयर करने लगे, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही है। ठीक है, इन्होंने इसी कंपैरिजन की वजह से इन्होंने जिसके साथ आपका कंपेयर करा पास्ट में, या फिर आपका ही कि आप पहले ऐसे थे, अब ऐसे थे, अब ऐसे हो गए हो, उस चीज़ का ही क्यों ना इन्होंने कंपेयर करा हो, उस वजह से इन्होंने आपको पास्ट में छोड़ दिया। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही है। और आपके पार्टनर को ये लग रहा था उस वक्त में कि शायद ये आपसे लड़कर जीत गए हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर इनकी ये एनर्जीज दिखाई दी है कि ये जीत कर भी हार गए हैं, कुछ इस तरह की एनर्जीज यहाँ पर आई है। ठीक है, हमारा सवाल था कि क्या इन्हें अपनी गलतियों का एहसास होगा या नहीं होगा। तो देखिए गाइस, यहाँ पर इन कार्ड्स के अकॉर्डिंग तो ये पता चल रहा है कि आपके पर्सन को अभी करंट में ही इन्होंने जो करा उन चीज़ों का एहसास हो रहा है। वो चीज़ें आज की डेट में आपके पर्सन को दुख पहुंचा रही है, वो चीज़ें इन्हें रातों को सोने नहीं दे रही हैं, वो चीज़ें इन्हें अकेला रह, ये अकेले रह गए हैं उस चीज़ के ख्याल से डरा रही हैं। यानी कि ओवरऑल आपके पर्सन को अपनी गलती का एहसास हो गया है और आपके जाने का, अपने प्यार का, जिससे आप प्यार करते थे उसके जाने का इन्हें बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है। वो चीज़ें इनकी लाइफ में डिप्रेशन लेकर आ रही हैं, वो चीज़ें इन्हें अपने ही डिसीज़न जो इन्होंने पास्ट में लिया था उस डिसीज़न पर धुतकार रही हैं, ये चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। आपके पर्सन ये जो फील कर रहे हैं ना, दिल से मन से जो परेशान है, वो चीज़ें ये किसी से भी नहीं बता रहे हैं, यानी कि एक पत्थर की तरह बन गए हैं कि इनके मन में क्या चल रहा है, कितना दर्द है, कितना रो रहे हैं, कितने घबराहट है इनके मन में, वो चीज़ें किसी से नहीं बता रहे। यानी कि अंदर से आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, अंदर से टूट गए हैं, लेकिन बाहर से बिल्कुल भी वन परसेंट नहीं दिखता होगा कि इनको खरोच भी आई है आपके साथ, इन्होंने जो भी करा है उस चीज़ के लिए, ठीक है। यानी कि लोगों को ये यही दिखा रहे हैं और ख़ुद को भी फील करा रहे हैं कि ये उस वक्त उस फाइट में या आपको छोड़ने के बाद या आपका कंपैरिजन करने के बाद ये जीते आप हारे, लेकिन एक्चुअली में ये नहीं हुआ। आपके पर्सन उस वक्त जीत कर भी सबसे ज़्यादा हार गए हैं, इस तरह की एनर्जीज मुझे दिख रही है, ठीक है। और देखते हैं आपके पर्सन को अपनी गलती का एहसास है या नहीं है। ओवरऑल पांच कार्ड्स के अकॉर्डिंग तो इन्हें अपनी गलती का एहसास है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या मेरे व्यूअर्स के पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास है या होगा। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। Two of wands in reversed, ten of cups in reversed, six of cups, the fool in reversed, nine of swords, three of swords in reversed, queen of swords. Guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास है या नहीं है। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। Queen of wands in reversed, king of wands in reversed. Guide कीजिए यूनिवर्स, बताइए क्या व्यूअर्स के पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास है या नहीं है। Chariot. Bottom of the deck आया है two of swords in reverse, wheel of fortune in reverse and the temperance.
देखिए गाइस, सबसे पहले अगर मैं नंबर्स की बात करूं तो मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए टू, टेन और ट्वेल्व ये तीन नंबर इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहे हैं। जैसे हो सकता है आपका रिश्ता अपने पर्सन के साथ बारह साल का, दस साल का या दो साल का था और आप लोग अपने पर्सन से बारह महीने से, दो महीने से, दस महीने से, दो साल से नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन को फेस कर रहे हो, ठीक है। या फिर मंथ वाइज अगर मैं बात करूं तो मुझे दिसंबर, फरवरी और आपका अक्टूबर मंथ जो किसी ना किसी तरह से आपसे जुड़ गया है, चाहे अच्छे वे में हो या बुरे वे में हो, जो आपके मन से, जहन से निकालने से भी नहीं निकल रहा है। इस तरह से ये मंथ आपको लेना है और इस तरह से आपको ये नंबर लेना है। हमारा ये सवाल था कि क्या आपके पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास है या नहीं है, जो भी इन्होंने आपके साथ करा उन चीज़ों का। देखिए गाइस, सबसे पहली चीज़ तो मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रही है कि आपके पर्सन ने पास्ट में काफ़ी ज़्यादा सेल्फिश वाला बिहेवियर आपके साथ करा है, ठीक है। <clears throat> यानी कि इन्होंने अपने आप को ज़्यादा priority the in comparison of you, और ऑब्वियसली इन्होंने आपका कंपेयर किसी और से करा या आप ही का आपसे ही कंपेयर कर डाला इन्होंने, तो एक इन्होंने सेल्फिश वाला बिहेवियर करा। सबसे पहली चीज़ तो अगर मैं बात करूं, जो जो मुझे सिचुएशंस पता चल रही है मैं आपको वो क्लियर कर रही हूँ। जैसे मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप लोगों के बीच में कोई फैमिली इश्यूज, कोई थर्ड पार्टी इश्यूज है यहाँ पर, with this queen of swords and with this queen of wands card, ठीक है। ये जो भी थर्ड पार्टी इशू आप लोगों के केस में है वो बेसिकली उसी ने आप लोगों के बीच में ये अनबन कराई, उसी ने आप लोगों के बीच में दूरियां पैदा करी, आपके पर्सन को आपकी लाइफ से दूर करा है, आप लोगों के बीच में जो भी चीज़ें चल रही थी ना उसे ख़त्म करने वाला ये थर्ड पार्टी है। ये कोई थर्ड एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है, चाहे फिर ये जो एनर्जीज है आपके पर्सन की खुद की दिल की हो या फिर कोई पर्सनैलिटी हो, लेकिन कोई एक ऐसी एनर्जीज यहाँ पर दिखाई दी है जिसने आप लोगों के बीच के रिश्ते का डेथ करा है, आप लोगों के बीच में दूरियां लाई हैं, आप लोगों की फैमिली को तोड़ा है, और अगर आप लोगों का सपना था फैमिली में आने का तो सपने को तोड़ा है। तो किसी थर्ड एनर्जी ने यहाँ पर इन चीज़ों को ख़त्म करा है, यहाँ पर ये दिख रहा है। उसका कारण ये है कि ये जो भी थर्ड एनर्जी थी, चाहे आपके पर्सन की खुद की सोच ही क्यों ना हो, उसका कारण ये था कि वो थर्ड एनर्जी बहुत ज़्यादा सेल्फिश थी, सिर्फ और सिर्फ अपना चाह रही थी, चाहे फिर वो आपके पर्सन ही क्यों ना हो, कोई और क्यों ना हो। वो थर्ड एनर्जी जो थी वो आपके प्रति इतना ज़्यादा नेगेटिव हो गई थी, इतना ज़्यादा आप पे गुस्सा थी, एग्रेसिव थी, या फिर आप कह सकते हो आपकी एक तरह से दुश्मन बन गई थी वो थर्ड एनर्जी जिसने आपका ये सपना तोड़ा, आपका परिवार तोड़ा। यहाँ पर ये चीज़ें हैं, ठीक है।
इसी थर्ड एनर्जी ने बेसिकली आपके ऊपर जो अगर आप लोगों के बीच में अनबन हुई है या इन्होंने आपको छोड़ा था, आपके पर्सन ने, वो फ्रस्ट्रेशन निकालने की वजह से आपको छोड़ा, आपके साथ गलत करा है, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि जी हाँ, आपके साथ आपके पर्सन ने गलत करा, चाहे ये खुद करने वाले हो, करने वाले तो ऑब्वियसली ये खुद ही थे, लेकिन वो बात और है खुद के दिमाग से इन्होंने आपके साथ गलत करा या किसी और थर्ड एनर्जी की बातों में आकर करा, क्योंकि दोनों सिचुएशंस यहाँ पर दिख रही है। और जिस वजह से बेसिकली आपके पर्सन ने with is the knight of wands card in reverse आपके साथ इनका जो भी रिश्ता था ना, उसमें आपके साथ आर्ग्यूमेंट्स करे, उसमें आपके साथ ब्रेकअप करा, आपके, आप और आपके पर्सन सेपरेशन फेस कर रहे हो इस वक्त पे, उसका कारण यही था। किसी ने मैन्युपुलेट करा चीज़ों को या इन्होंने ही मैन्युपुलेट कर कर आपको चीज़ें सर्व करी और आप लोगों का जो भी रिश्ता था उसमें इन्होंने दूरियां पैदा करी, यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। उस वक्त में बेसिकली आपके पर्सन ने अपने आप अपने आप के बारे में ज़्यादा सोचा या इस थर्ड पार्टी से आपका कंपेयर करा, यही वजह थी इनकी आपसे दूरियों की। बट करंट में क्या हो रहा है ना, करंट में आपके पर्सन को आपकी याद बहुत सता रही है, आपकी मेमोरीज बहुत याद आ रही हैं जो आपके साथ इनके अच्छे पल थे। तैश में आकर इन्होंने आपके साथ ये सब तो करा, लेकिन अब आपके पर्सन को आपकी रह रहकर याद सता रही है और जो इन्होंने आपके साथ गलत करा, जिस वजह से इन्होंने आपका दिल दुखाया, वो बात इन्हें ज़्यादा याद आ रही है इस वक्त में। जिस वजह से आप शायद रोए थे, आप काफ़ी ज़्यादा दर्द में थे, वो चीज़ें इन्हें रह रहकर याद बहुत ज़्यादा आ रही हैं। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। आप शायद उस वक्त अपने पर्सन से बात करने की कोशिश कर रहे थे, एक न्यू बिगनिंग के बारे में कह रहे थे कि न्यू बिगनिंग करते हैं, एक बार मौका देकर देखते हैं, पर इन्होंने उस वक्त में इस रिश्ते को मौका भी नहीं दिया, क्योंकि ये कार्ड आया है द फूल रिवर्स में कि इन्होंने इस रिश्ते को मौका देने की भी नहीं सोची, यहाँ पर ये चीज़ है। बट अभी आपके पर्सन को डेफिनेटली अपनी इसी गलती का एहसास हो रहा है। ये नाइन ऑफ सोर्स और द सॉरो का कार्ड दो बार आप लोगों की रीडिंग में आया है, जो कंफर्म कर देता है कि जी हाँ, आपके पर्सन को जो इन्होंने आपके साथ गलत करा उन चीज़ों का बहुत ज़्यादा एहसास हो रहा है, वो चीज़ें इन्हें सोने नहीं दे रही हैं। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही है, जो चीज़ें इन्हें बीमार कर रही हैं अंदर से, जो चीज़ें इन्हें खोखला कर रही हैं अंदर से, और आपके पर्सन को अपनी करी हुई गलतियों का एहसास होगा, ये सवाल नहीं बनता। या तो आंसर उसका ये आया है कि आपके पर्सन को अपनी करी हुई गलतियों का एहसास हो रहा है, जो भी इन्होंने आपके साथ गलत करा, जो भी इन्होंने डिसीजन लिया, जो भी इन्होंने आपका कंपेयर करा, जो भी इन्होंने आपको अनाप शनाप बोला, उन चीज़ों का इन्हें अभी करंट में एहसास हो रहा है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं।
इस एहसास से, इस गिल्ट वाली एनर्जी से आपके पर्सन रिकवर होना चाहते हैं, ये चीज़ें दिखाई दे रही है। यानी कि इन्हें भी समझ में आ रहा है कि इन्होंने जो घाव आपको दिए थे वो घाव कहीं ना कहीं जाने अनजाने में इन्हें भी लगे हैं, तभी आपके पर्सन उस घाव से अपने आप को रिकवर करने की कोशिश में लगे हुए हैं। जो इन्होंने आपके साथ गलत करा वो चीज़ें इन्हें अंदर तक हिला रही हैं, उन चीज़ों को दिमाग से निकालना चाह रहे हैं, पीछे छोड़ना चाह रहे हैं, उसे इग्नोर करना चाह रहे हैं, ताकि ये इस गिल्ट से, इस गलत गलत करी हुई एनर्जी से ये निकल जाएं। ऐसा करने में लगे हुए हैं आपके पर्सन। उसका कारण ये है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं एक रीयूनियन का ऑफर लेकर, ठीक है, यानी कि अपनी गलती को मानना चाहते हैं, आपके सामने बताना चाहते हैं, क्योंकि ये बेसिकली आपके साथ रीयूनियन में आना चाहते हैं, ये चीज़ें दिख रही हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर ये चीज़ है, और इस रिश्ते के लिए काम करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये बात तो क्लियर है कि आपके पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास यहाँ पर हो रहा है करंट में ही। आपके पर्सन को ऐसा क्यों हो रहा है, एकदम से सडनली रिकवर हो रहे हैं, अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है? क्योंकि बेसिकली आपके पर्सन का इस वक्त में बहुत बुरा वक्त चलता हुआ दिखाई दे रहा है। इनका जो लक था वो तो एकदम पलट ही गया, इस तरह की एनर्जीज दिख रही है, इनकी दुनिया यहाँ पर पलट गई है, इस वजह से इन्हें अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है, ये चीज़ें दिख रही हैं। यानी कि जितना फ्लो में चल रहे थे, जितना कूद कर चल रहे थे, जितनी चीज़ें अच्छी चल रही थी, उतनी सारी दुनिया इनकी पलट गई है। उसका कारण ये है किसी को दर्द पहुंचाया है, किसी का दिल दुखाया है, किसी को रुलाया है, तो इनकी दुनिया यहाँ पर इनकी पलट गई है। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है, इनका सपना पलट गया है, इनकी फैमिली पलट गई है, यहाँ पर ये चीज़ें हैं। मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है गाइस, देखो आपके पर्सन जो आपसे बात नहीं कर रहे थे ना, बेसिकली ये उस वक्त में इसीलिए बात नहीं कर रहे थे कि ये जो आपसे बात, जो आप लोगों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स हुआ है ना, उसमें ही आपको एक साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे थे। ये बेसिकली आपको आपकी गलती का एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे थे, ये जो आपसे बात नहीं कर रहे थे या आपके साथ इस रिश्ते में आना नहीं चाह रहे थे, ये बेसिकली आपको उस गलती का एहसास दिलाना चाह रहे थे जो गलती शायद आपने करी ही नहीं है। और ये आपसे ना बात करके, आपको ब्लॉक करके, आपको एक साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे थे ताकि आप उन गलतियों के लिए माफ़ी मांग लो, उन गलतियों के लिए सॉरी बोल लो जो शायद आपने करी ही नहीं है। तो इसीलिए आपसे बात नहीं कर रहे थे। लेकिन सडनली समय का पहिया पलटा और इनका गुड इनका गुड लक जब बैड लक में कन्वर्ट हुआ, तब इन्हें अपनी गलतियों का एहसास हुआ, तब इन्हें उन गलतियों की वजह से इनकी रातों की नींद खराब हुई, इन्हें नेगेटिव थॉट्स आने लगी और तब इनका दिमाग पलटा, जो ये दिख रहा है कि आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, ठीक है, ये चीज़ें हैं।
लेकिन आपके पर्सन यहाँ पर है अब confused with this two of wands card in reverse, ठीक है, जो ये बता रहा है कि आपके पर्सन अपने आप को अब स्टक महसूस कर रहे हैं। इन्हें ये नहीं समझ में आ रहा कि ये डिसीजन कैसे ले आपकी तरफ बढ़ने का, क्योंकि ये अब हो गए हैं स्टक, ठीक है। ये हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं आपकी तरफ बढ़ने के लिए, कोई पॉसिबिलिटी नहीं ढूंढ पा रहे हैं आपकी तरफ बढ़ने के लिए, क्योंकि इन्हें खुद से एहसास हो रहा है कि इन्होंने गलत करा है। तो अब ये इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, आपकी तरफ न्यू स्टार्टिंग का ऑफर कैसे लेकर आए, उन चीज़ों का इन्हें हो रहा है एहसास कि ये कैसे इन चीज़ों को सॉल्व आउट करें। यहाँ पर ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो ओवरऑल सवाल हमारा यहाँ पे था कि क्या आपके पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है। तो देखिए गाइज, आपके पर्सन को गलतियों का एहसास तो बहुत ज़्यादा, बहुत कड़ा हो रहा है और बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में ये दिखाई दे रहे हैं और इस वक्त ये आपकी तरफ ही बढ़ना चाह रहे हैं उस गलतियों को सही करने के लिए। ये चीज़ें हैं। चलिए ये देखते हैं अगर इन्हें इतना ही एहसास हो रहा है तो क्या आपकी तरफ बढ़ने के लिए कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या मेरे व्यूअर्स के पर्सन अपनी गलतियों को सही करने के लिए कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे, कोई एक्शन लेंगे। गाइड कीजिए यूनिवर्स से बताइए कि व्यूअर्स के पर्सन कोई एक्शन लेंगे अपनी गलतियों को सही करने के लिए। Two of cups, the strength, wheel of fortune सही आ गया। गाइड कीजिए यूनिवर्स से बताइए। दो कार्ड्स आ गए। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड वहां पे भी आया था, जो इन्हें अभी एहसास हो रहा है जो भी इन्होंने आपके साथ गलत करा उन चीजों का। देखिए गाइस, इन पांच कार्ड्स के अकॉर्डिंग आपके पर्सन डेफिनेटली आपकी तरफ बढ़ेंगे, एक्शन लेंगे आपकी तरफ, और आपकी तरफ ये जो अभी हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं ना, वो स्ट्रेंथ भी यहाँ पर जुटाएंगे। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही हैं और ये जो आपकी तरफ बढ़ेंगे वो रीयूनियन के लिए ही बढ़ेंगे। ये चीज़ें हैं, आप पे जीत हासिल करेंगे, आपको अपना बनाकर रहेंगे। यहाँ पर इस तरह की एनर्जीज आई है, तो ये आपकी तरफ बढ़ेंगे एज एन की या तो ये खुद आ सकते हैं, इनका कॉल आ सकता है, इनका टेक्स्ट आ सकता है, किसी के थ्रू, जो आसपास के जो इनके चहेते लोग हैं उनके थ्रू ये आप तक मैसेज भी पहुंचा सकते हैं। ये चीज़ें भी दिख रही हैं। वो बात और है कि ये जो लोग इनके आसपास के लोग हैं वो आप तक क्या मैसेज पहुंचाते हैं, लेकिन इनका जो मैसेज आपकी तरफ है वो आपके साथ एक रीयूनियन करने का है, एक नई शुरुआत करने का है। यहाँ पर इस तरह की एनर्जीज आई है। आपके पर्सन अपनी दुनिया पलटना चाहते हैं, आपका साथ चाहते हैं। जो आप लोगों के रिश्ते में प्यार था, फीलिंग्स थी, इमोशंस थे, केयर थी, वो चीज़ों का साथ ये फिर से चाहते हैं, यानी कि अपना लक अपने पास लेकर आना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि अब आपके पर्सन ना लड़ाई के मूड में नहीं है। With this the strength card, ये अब इस सिचुएशन को बहुत शांति से, बहुत प्यार से, डील करना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें अब ऐसा लग रहा है कि ये फाइट करने के बाद, क्योंकि यहाँ पे फाइटिंग का कार्ड आया है, कि ये फाइट करने के बाद इनसे इनका सब कुछ छिन गया है, इनसे इनकी रातों की नींद छिन गई है, इनसे इनका सुख चैन छिन गया है, इनसे इनका लक छीन लिया गया है। तो आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये चीज़ें तो समझ में आ गई हैं कि आपके जाने के बाद इनके साथ भी अच्छा नहीं हुआ, इनके साथ भी कुछ ऐसी चीज़ नहीं हुई है जिससे ये कह सके कि अच्छा ही हुआ आप इनकी लाइफ से चले गए, ऐसा कुछ भी इनके साथ नहीं हुआ है। इसीलिए आपके पर्सन अब फाइटिंग के मूड में नहीं, बल्कि आपसे बहुत शांति से, प्यार से बैठकर चीज़ों को सॉल्व करते हुए दिखाई दे रहे हैं। समय मुझे यहाँ पे लग रहा है कुछ लोगों के केस में छः दिन और कुछ लोगों के केस में लग रहा है छः हफ्ता। छः दिन से लेकर छः हफ्तों के बीच में आपके पर्सन की तरफ से आपको कोई जेस्चर मिल सकता है, इनका कॉल आ सकता है, ये खुद आपकी तरफ आ सकते हैं और इनके आने का मोटिव है रीयूनियन का, ठीक है। इस तरह की एनर्जीज यहाँ पर आई है। चलिए देखते हैं आपको क्या करना चाहिए, ये जो भी सिचुएशन आई है उस मामले में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए इस सिचुएशन के मामले में। Adjacent possibilities, angel of strength. आपको भी बेसिकली गाइस यही बोला जा रहा है, आपको बहुत शांति से चीज़ों को सॉल्व करना है, अप्रिशिएट करना है आपके पास जो चीज़ें हैं उन चीज़ों को, ठीक है। यानी कि जो आपके साथ हुआ है ना वो बेसिकली आपके अच्छे के लिए हुआ है, आपके पर्सन को उनकी गलतियों के एहसास दिलाने के लिए हुआ है। अगर ये चीज़ें आपके साथ नहीं होती तो आप अपने लिए स्टैंड नहीं लेते, आप यूं ही अपने पर्सन के कंट्रोल में रहते, उनके अकॉर्डिंग चलते रहते। तो आपके साथ जो चीज़ें हुई हैं वो अच्छी हुई हैं। इन चीज़ों को देखना है, इन चीज़ों को समझना है, प्यार से चीज़ों को सॉल्व करना है, ये चीज़ें बोली जा रही हैं। Healer of the ages, heal तो आपको होना होगा क्योंकि आपके पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा दुख पहुंचाया है, आपका दिल दुखाया है, ये चीज़ें दिख रही हैं। आपकी जो भी लाइफ को लेकर, अपनी ज़िंदगी को लेकर, अपनी डेस्टिनी को लेकर आपकी जो भी विशेज़ हैं वो सब आपकी बिल्कुल पूरी होंगी, यहाँ पर ऐसा बोला जा रहा है। लेकिन आपको हील होना है, इससे लेसन सीखना है, इसमें जो आपके साथ अच्छा हुआ है उन चीज़ों को अप्रिशिएट करना है, ग्रेटिट्यूड देना है आपको, ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। तो गाइस बहुत अच्छी रीडिंग आई है। आपके पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है और वो आप अपनी गलतियों के इसी एहसास की वजह से आपकी तरफ एक्शन लेते हुए, आपकी तरफ बढ़ते हुए भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो, आप इस रीडिंग से कनेक्ट हो पाए हो। अगर रीडिंग पसंद आती है, कनेक्ट हो पाते हैं तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.